पूर्व मुख्यमंत्री लालू परसाद यादव से जमीन के बदले नौकी मामले में पूछताच की जा रही लालू यादव पटना के एडी जोनल दफ्तर पहुँचे जहां उनसे पूछताच की गई की जा रही है और इस मामले में तेजस्वी यादव को भी एडी ने अब कल सवाल जवाब के लिए बुलाया है इस मामले में दो दिन पहले ही एडी की चार्शीट पर संग्यान लेते हुए दिल्ली की ही अदालत राउजेवे न्यू कोड जो है उसने राबडी देवी मिसा भा अर्थी का बयान और हमारे सहयोगी रनवीर सिंग की रिपोर्ट लोग देख रहे हैं कि किस तरह से कल घटना करम रहा और आज से ये एजेंसियों का स्टार्ट हो गया है तो इस तो कोई कॉमेंट नहीं लालु यादव अपने घर से करीब 11 बजे के असपास निकले और यहाँ जो इडी का दफतर है गांधी मैदान के पास वहाँ पहुचे उनके साथ मीसा भारती भी थी और आजेडी के तमाम कारे करता जो इडी का जोनल अफसर आफिस है वहाँ पर है तो लगपक ठाई घंट चो रही है तो कल सरकार गई और आज लालु यादव अपने के दफतर में बैठे हुए हैं यह मामला है साल 2008 और 2009 का जब लालु यादव बोई मंत्री थे आरोप लगा कि रेल मंत्री रहते हुए नौकरी देने के बदले जमीन ली गई और इस मामले में लालु ही नहीं लाल लालु यादव पहुचे हैं और जब हम उनके घर पे मौजूद थे वहां से जब लालु यादव निकले तो चेहरा बिल्कुल मुस्कुराता हुआ चेहरा था वो दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि वो इससे घबराय और परिशान नहीं है लेकिन सचा यह है कि कल एक राज नितिक जटका लगा जब आज एडी सरकार से बाहर हो गई गडबंदन तूट गया और भारती जंता पार्टी के साथ मिलकर नितीश कुबार ने फिर से सरकार बना ली और आज सुबह सुबह लालु यादव पहुचे हैं एडी दख्तर तो परिशानिया बढ़ सकती हैं इस